नमश्कार दोस्तों क्या आप अपने प्रेम विवाह के ना होने की वज़े के परिशान है क्या आप अपने प्रेम विवाह को सफल बनाना चाहते हैं लेकिन आपके प्रेम विवाह में बाधाएं उत्पन हो रही है आपके प्रेम विवाह के लिए आपके माता पिता राजी नहीं है क्या वो लड़का वो लड़की जिससे आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं आपके माता पिता उनको पसंद नहीं करते ऐसी क्या वज़ा है कि जिनकी वज़े से आपके माता-पिता उनको अपने घर की बहु या दामाद बनाने के लिए तयार नहीं है क्या हो सकता है कि प्रेम विवाह में आपके ऐसा फलताएं आ रही है कि आपने अपने माता-पिता को सही तरीके से नहीं समझाया कि जिससे आप शादी करने चाहते हैं वो कैसे है अगर आपने हर कोशिश मुनकिन कर ली है लेकिन पेरेंट्स फिर भी कन्वेंस नहीं हो पा रहे तो आज आपने अगर सर्च किया है कुछ ऐसा उपाय टोटका कि ज हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना होगा अगर आप हमारे यूटूब चैनल पर नए आए हैं दोस्तो माता-पिता को बनाने के लिए प्रेम विवहां सफल करने के लिए आज हम जो वीडियो में आपको उपाय बताने जा रहे हैं यो कि बीना तंत्र मंत्र का ए लेकिन अगर आप चाहते हैं प्रेम विवहां करना तो उनके लिए माता-पिता को मनाने के लिए कुछ आपको उपाय करना होगा गुरुवार के दिन आपको काले तिल लेने हैं एक मुठी या एक चमच आपको काले तिल लेने हैं और आपको एक सफेद कागज पर अपने मा मातपिता का नाम लिख लेना है काले तिल के साथ आपको गुरुवार के दिन ही साथ हल्दी की गाठे लेनी है दोस्तों अब इन सब को आपको उस कागच में लपेट कर काले तिल और हल्दी को किसी मंदिर की बाहर सीडियों पर रखकर आना है और आपको प्रातना करनी है कि आ आपके मातपिता, आपके प्रेम विवाह के लिए राजी हो जाए। 21 दिन आप लगतार ऐसे उपाए सरल सा कीजिए। काले तिल और हल्दियों को किसी मंदर की सीड़ी पर रखकर वापिस आ जाएए। और आपको प्रातना करनी है। दोस्तों बस ऐसा करने से आपके प्रेम विवाह में जो भी बाधाय मुश्किल है दूर होने लगेगी। आप सोच रहे होंगे बस इन दो चीजों के रखने से प्रेम विवाह कैसे सफल होगा। ये एक जोतिस सरल उपाए हैं। अगर आप इसे बिलकुल ही श्रदा पुर्वक करेंगे तो आपको मैं गैरंटी दे लेना है और उस पर अपने मातर पिता का नाम लिखना है दोस्तों ये सरल उपाए आपका प्रेम विवाह का बंधन ऐसे मजबूत करेगा कि कोई चाकर भी उस बंधन को तोड़ नहीं पाएगा दोस्तों इस उपाए को अवश्य करें आपको लाव होगा और कोई अन्य जान को सबस्क्रीब आवश्य कर लेजिए धन्यवाद दोस्तों